नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं वो घर बनाते वक्त काफ़ी अहम है। आप लोगों ने ज़्यादातर देखा होगा कि जहाँ भी हम घर में कॉलम लगाते हैं, यानी जो बीम होता है जो सामने आप देख पा रहे हैं, और उसके बाद जब हम उसके साथ में दीवारें चिनाई करते हैं तो जो हमारा कॉलम और जो दीवार होती है उसके बीच में हमेशा क्रैक्स आ जाते हैं। यानी कि जो हमारा बीम है उसके साथ जो दीवार की बॉन्डिंग है वो प्रॉपर नहीं हो पाती है। और इसमें दोस्तों किसी की गलती नहीं होती है। आप कितना भी अच्छा सीमेंट लगा लें, कितना भी आप अच्छा मिस्त्री रख लें, कितना भी आप तराई कर लें, ये नेचुरली है कि जो कॉलम है उसका सरफेस चिकना होता है और जब बाद में हम उसके साथ चिनाई करते हैं तो उसमें बाद में हमेशा क्रैक्स आते हैं। और वो क्रैक्स दोस्तों लास्ट तक रहते हैं। जैसे मान लीजिए हमने दीवार चिनाई कर दी, उसके बाद जब प्लस्तर करेंगे तो वो क्रैक हमारा प्लस्तर में आ जाएगा, उसके बाद जब हम पेंट करेंगे तो वो हमारे पेंट में आ जाएगा। और जब आप बार बार पेंट बाद में कराते रहें कराते रहें वो क्रैक कभी नहीं जाता। जैसे ये देखिए हमारी दीवार और कॉलम है और इसके बीच में आपको एक क्रैक नज़र आएगा पतला सा, देख रहे हैं ये कॉलम है, ये दीवार है और ये कंटिन्यू नीचे से ऊपर तक हमारा ये क्रैक है। तो अगर इसका हम छोटा सा एक ट्रिक, एक छोटा सा आइटम जब हम प्लस्तर करते हैं उससे पहले अगर छोटा सा काम कर लें तो लाइफ टाइम आपका जो ये क्रैक है ये नहीं आएगा। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि वो कौन सा तरीका है, क्या आइटम है जिसकी मदद से हम इस क्रैक्स को अवॉइड कर सकते हैं, इससे हम छुटकारा पा सकते हैं ज़िंदगी भर के लिए। तो आज के इस वीडियो में पूरा आपको मैं डिटेल से बताऊंगा, वो आइटम भी दिखाऊंगा और कैसे उसको लगाना है, कैसे अप्लाई करना है, पूरा इसमें डिटेल से आपको मैं बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों अब हम आगे वीडियो में बढ़ते हैं और मैं आपको बताता हूं कि इसके अंदर आपको क्या करना है ताकि आपको ज़िंदगी भर क्रैक्स का सामना ना करना पड़े। तो इसके लिए दोस्तों आपने सुना होगा मुर्गा जाली। तो मुर्गा जाली आती है लोहे की, तो या तो आप मुर्गा जाली का इस्तेमाल करें या फिर आप इस्तेमाल करें fiber mesh का। दोनों में से अगर आप कंपेयर करें दोनों में से कौन सी चीज़ अच्छी रहेगी, तो फाइबर जाली मुर्गा जाली से थोड़ी सी बेहतर होती है। उसका क्या रीज़न है, वो बेहतर क्यों है, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। तो हम यहाँ पे मुर्गा जाली के बजाय fiber mesh यानी कि फाइबर की जाली का इस्तेमाल करने वाले हैं। कैसे लगाना है और कैसे उसको इस्तेमाल करना है वो आगे वीडियो में बताता हूँ। किस तरह से ये फाइबर जाली दिखती है और ये जो मुर्गा जाली आती है जो लोहे की आती है दोस्तों, उससे ये क्यों बेहतर है ये भी मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए पहले मैं आपको दिखाता हूँ वो फाइबर जाली जो हम इसके अंदर लगाने वाले हैं।
तो ये देखिए दोस्तों, ये है हमारी fiber mesh यानी कि फाइबर की जाली। इस तरह से दिखती है। ये पूरा का पूरा फाइबर में बनी हुई है। इसका रोल आता है चार फीट, पाँच फीट, छः फीट। उस रोल में से हमने दोस्तों ये एक फीट चौड़ा पीस काट लिया है। तो आपको सबसे पहले याद रखना है, जब भी आपको जाली लगानी है आपको कम से कम बारह इंच यानी कि एक फीट चौड़ा पीस ज़रूर काटना है। छः इंची कॉलम पे आ जाएगा, छः इंची दीवार पे आ जाएगा। कुछ जगह पे मैं देखता हूँ चार या छः इंची का ही पीस काटते हैं और वो लगा देते हैं, वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आपको कम से कम बारह इंची का पीस ज़रूर काटना है। उसके बाद दोस्तों मैं इसके फ़ायदे बताऊँ जो कि हमारा मुर्गा जाली आती है लोहे की, उससे बेहतर क्यों है। तो पहला कारण यह है दोस्तों, मुर्गा जाली जो आती है उसके अंदर तार आते हैं लोहे के बिल्कुल पतले, और उनके अंदर एक तार से दूसरे तार के बीच जो गैप होता है वो कम से कम आधा इंची होता है। इसके अंदर जो है फाइबर के अंदर आप देखेंगे तीन एम एम से ज़्यादा का गैप नहीं है। तो सबसे पहला फ़ायदा ये है। दूसरा, ये उससे पतला आता है और उससे मजबूत होता है, उससे पतला लेकिन उससे ज़्यादा मजबूत है। तीसरा दोस्तों, जो फाइबर ये जो हमारा मुर्गा जाली है उसके अंदर हमें वार्सल और कीलों का ज़रूरत पड़ता है। वो काफ़ी हार्ड होता है तो लगाने में दिक्कत करता है, कई बारी वो मुड़ मुड़ा रह जाता है, सीधा नहीं होता है और प्लस्तर हमें वहाँ फिर मोटा करना पड़ता है, तो वो उसमें दिक्कत आती है। और जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है दोस्तों वो है जंग लगने की। जैसे मान लीजिए हमने अंदर प्लस्तर के अंदर उसको कर दिया, फिट कर दिया, हम प्लस्तर पे तराई मारते काफ़ी दिनों तक गीला रहता है तो धीरे धीरे वो तार जंग लग जाता है और जंग लगने से दोस्तों वो अंदर ही अंदर डैमेज होकर ख़त्म हो जाता है और वहाँ से फिर हमारा क्रैक आने का चांस होता है। या मान लीजिए किसी कारणवश हमारी दीवार में सीलन आ गई और सीलन का ट्रीटमेंट हम काफ़ी दिनों तक नहीं करते और वो हमारी अगर अंदर लगी हुई जाली के टच में आ गया तो जाली को ख़राब कर देगा। ख़ास तौर पर अगर हम बाहर बिल्डिंग के बाहर करते हैं तो बारिश वारिश के मौसम में दीवारों में अक्सर सीलन आ जाती है, मसाला पी लेता है, तो ऐसे में वो फाइबर जो हमारी मुर्गा जाली है वो ख़राब हो जाएगी। लेकिन ये वाली जो जाली है दोस्तों ये कभी ज़िंदगी में ख़राब नहीं होगी, इसकी लाइफ भी अच्छी है और ये उससे मजबूत भी है। अब देखते हैं इसको लगाना कैसे है। तो इसके लिए दोस्तों ये देखिए, जो हमारा ऊपर बीम होता है, मैं आपको दिखाऊं ऊपर जीने पे चढ़ के, ये आप देखेंगे ये हमारा बीम है, लटक बीम है, तो बीम में तो क्रैक आएगी नहीं। तो उसके बाद देखिए इस पे हमने इस तरह से एक कील लगा के इसको अभी होल्ड कर लिया है और ये हमारा बारह इंची का पीस है, छः इंची कॉलम पर है और छः इंची हमारे दीवार पे है और इसको हमने नीचे तक कंटिन्यू नीचे रोल को हमने डाल दिया है। ऊपर हम एक कील लगा लेंगे, ऊपर से हम नीचे इसको ऐसे फेंक देंगे और जो नीचे एक्स्ट्रा है उसको हम इस तरह से कटर या करने की मदद से काट सकते हैं। तो ये देखिए हम जो एक्स्ट्रा पीस है उसको नीचे से काट लेंगे और ये ऐसे एक कील पे ही होल्ड हो जाती है क्योंकि इसमें ज़्यादा वेट नहीं होता। बिल्कुल सीधा आप देख पाएंगे, बिल्कुल सीधा है। अगर यहीं हम मुर्गा जाली लगाते दोस्तों तो इस तरह से सीधा नहीं होती, उसको लगाने में हमें काफ़ी मशक्क़त, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, इतनी फिनिशिंग से वो लग भी नहीं पाती है। तो इस तरह से आपको पहले कंटिन्यू एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट एंड टू एंड आपको जाली लगा देनी है। नीचे आप देखेंगे हमने तीन इंची करीब छोटा काटा है, तो ये हमने दोस्तों हमारा यहाँ फ्लोरिंग का जो पत्थर आएगा वो तीन इंची कवर करेगा, उसके बाद स्कार्टिंग आएगी तो वो सारा कवर कर लेगा।
इसलिए हमने ये तीन इंची ऊपर काटा है। अब ऐसे आपको जाली लगाने के बाद इस पर आपको सीमेंट का घोल लगाना है। सीमेंट का घोल आप थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा रखेंगे और इस तरह से इस पर हम पूरे को पुताई कर देंगे करने की मदद से। ये देखिए जितनी भी जाली है उसको इस तरह से पुताई कर देंगे। इस, इसकी जगह अगर मान लीजिए आपका मुर्गा जाली होती दोस्तों तो ये काम करने में भी आपको मशक्क़त करनी पड़ती है और इस तरह के फिनिशिंग का भी नहीं आता, क्योंकि मुर्गा जाली जहाँ भी बैंड हुई होगी वो दबेगी नहीं, लेकिन ये पूरा सीमेंट के साथ दब जाती है और सीमेंट जो पीछे जाकर दीवार पे पूरा टच कर लेता है। आप ऐसे ही मुर्गा जाली लगा के सीमेंट लगाएंगे दोस्तों तो साथ साथ आप अगले दिन जब देखेंगे तो उसमें क्रैक्स आएंगे, क्योंकि सीमेंट मोटा हम लगा नहीं सकते और मुर्गा जाली जो तार है वो फेंक देता है, तो वो जो पीछे दीवार और कॉलम उसके साथ सीमेंट अच्छे से पकड़ नहीं पाती। ये फाइबर है, बिल्कुल पतला है, सीमेंट पीछे चली जाती है और इसको दबा लेती है। तो इस तरह से पूरा आपको पुताई कर देना है एक दिन पहले। ये देखिए इस तरह से एक दिन पहले करेंगे और उसके नेक्स्ट डे हम इसमें प्लास्टर करेंगे। तो जो भी आप दीवार करना चाहते हैं उसमें बूंदा लगा लें पहले उस एरिया में, उस कमरे में, उसके बाद उसकी फाइबर जाली लगा दें और अगले दिन इस पर दोस्तों तराई करके अच्छे से आप प्लास्टर करें। तो इस तरह से ये देखिए हमने पूरा बूंदा लगा रखे हैं, सारे दीवारों पर बूंदे लगा लिए हैं। अब हम फाइबर जाली लगा रहे हैं, उसके बाद इस पर कल हम सुबह पूरा तराई करके शाम तक प्लास्टर करेंगे या उससे अगले दिन करेंगे। जब भी आप प्लास्टर करें तराई आप कम से कम बारह घंटे पहले करें और अच्छे से करें, पूरा दीवार को उसको पानी पानी से अच्छे से तराई करना ज़रूरी है। थोड़ी तराई का आप इस्तेमाल ना करें, उससे प्लास्टर की पकड़ अच्छी नहीं होगी। तो इस तरह से देखिए हम पूरा जो जाली है इस पर सीमेंट की पुताई कर देंगे, कहीं भी नहीं छोड़ना है आपको। बीच बीच में कई लोग क्या करते हैं, छः इंची छोड़ा, छः इंची लगाया, ऐसे कहीं कहीं छोड़ दिया, ऐसा नहीं करना है। पूरा प्रॉपर इसको आपको सीमेंट से ऐसे पोत देना है। और दोस्तों जैसे कमरे में हम एक तरफ दीवार है, दूसरी तरफ हमारा जहाँ 90 डिग्री में दीवार होती है, तो वहाँ भी आप इस जाली को आसानी से लगा सकते हैं। मुर्गा जाली होगी तो वो एल शेप में मुड़ेगी नहीं, ये आसानी से मुड़ जाती है। तो इसके काफ़ी फ़ायदे हैं, फ्लेक्सिबल है, पतली है, आसान है, काम करने में दिक्कत नहीं होती है, पकड़ भी अच्छी है और इसमें आपका टाइम भी बचता है क्योंकि इसको लगाने में ये काफ़ी आसान है। मुर्गा जाली में मशक्क़त करनी पड़ती है। जिस तरह ये देखिए यहाँ पे हमारा एक ही मिस्त्री इसको पूरा काम कर रहा है। मुर्गा जाली में आपको कम से कम एक मिस्त्री, एक लेबर की आवश्यकता पड़ेगी, तब जाके वो लगती है। और यहाँ पे देखिए हमने नीचे से ऊपर तक इसको पूरा का पूरा सीमेंट के मसाले से पुताई कर दिया है। सीमेंट का मसाला आप ज़्यादा टाइट भी ना रखें, ज़्यादा लूज भी ना रखें, इतना रखें कि इसके अंदर से पीछे जाके दीवार वगैरह पे पकड़ ले। और ये देखिए पूरा हमारा सेट हो गया है। अब हम ये जो इसमें लगाया है ये हमने कल लगाया था और आज ये हमारा पूरा सेट हो गया है। अब हम इसमें आज तराई करेंगे और फिर कल इसमें हम पूरा प्लास्टर कर देंगे। तो ऐसा करने से दोस्तों कभी भी ज़िंदगी में आपकी जो कॉलम के साथ दीवार है उसमें क्रैक नहीं आएगा। जब भी आप घर बनाएं तो ये फाइबर जाली ज़रूर लगाएं, ज़्यादा पैसे की नहीं आती है, लेकिन इसमें आपका फ़ायदा बहुत है, कभी भी ज़िंदगी में आपको शिकायत नहीं आएगी। तो ये ज़रूर लगवाएं ताकि आप किसी भी तरह के क्रैक से बचे रहें। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप मेरे को कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। इस चैनल पर दोस्तों आपको इसी तरह के सिविल और इंटीरियर से जुड़े हुए नए नए वीडियोज़ मिलते रहेंगे, जिसमें मैं बताता हूँ लेटेस्ट तरीके से आज के ज़माने में किस तरह से सिविल और इंटीरियर के काम हो रहे हैं, किस तरह की नई नई फिटिंग्स हैं, उनका किस तरह इस्तेमाल किया जाता है। स्टेप बाय स्टेप सारे सिविल और इंटीरियर के काम की नॉलेज आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। तो जल्द मिलता हूँ दोस्तों किसी ऐसी ही नई वीडियो में नई नॉलेज के साथ। तब तक जय हिंद।